बच्चों welcome back to the yet another session. और आज हम लोग करने वाले हैं अपना continue statistical description of data, जो हम लोगों का थ्योरी चैप्टर है स्टैटिस्टिक्स का, वो चल रहा है, इनिशियल स्टेजेस में है अपने, ठीक है। और हम लोग ने कुछ बातें कल डिस्कस कर ली थी जिसको हम लोग आज एक बार क्विक रिकैप करेंगे, ठीक है। यहाँ पर past is past, never in future वाला कोई सीन नहीं है, we need to revise everything. और मेरे को तुम लोग पर भरोसा नहीं कि तुम लोग रिवाइज करके आए होगे, ठीक है। तो इसीलिए मैं एक बार फटाफट से रिवाइज कराऊँगा सारी चीजों को। Statistical description of data, introduction में हम लोगों ने देखा था कि statistics is derived from a Latin word, Italian word, German word and French word, ठीक है। अब यहाँ पर देख लो इसके चार नाम है भाई। पॉलिटिकल स्टेट, इसका मतलब क्या होता है? ओवरऑल मतलब होता है पॉलिटिकल स्टेट। स्टेटस है लैटिन वर्ड, इटालियन में स्टैटिस्टिस्टा है, जर्मन में स्टैटिस्टिक है और फ्रेंच में स्टैटिस्टिक्यू है, ठीक है। अब इसका प्रोनाउंसिएशन इनकी भाषा में कुछ और ही होता होगा, पर हमको जैसे समझ में आ रहा है हम वैसे बोल रहे हैं। हमको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इसको याद रखना है, हमारे एग्जाम में बिल्कुल पूछा जा सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा स्टैटिस्टिक्स का मीनिंग क्या होता है, तो दो अलग अलग मीनिंग होते हैं, प्लूरल सेंस में और सिंगुलर सेंस में। इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर सकते हो बिल्कुल। तो statistics in a plural sense क्या होता था, फटाफट से बताओ, कलेक्शन ऑफ डेटा, ठीक है। तो statistics refers to information in terms of number and numerical data such as population, employment statistics etcetera. According to Bowley, statistics are numerical statement of facts in any department of inquiry placed in relation to each other. तो ओवरऑल पॉइंट ये था, प्लूरल सेंस में स्टैटिस्टिक्स का मतलब होता है कलेक्शन ऑफ डेटा। अब यहाँ पर देखो मैंने कुछ एडिशनली डाल दिया तुम्हारे लिए, features of statistics in plural sense. कुछ नहीं है, डेफिनेशन का तोड़ है, डेफिनेशन को तोड़ तोड़ के लिख दिया। देखो फैक्ट्स का एग्रीगेट है, न्यूमेरिकली एक्सप्रेस करोगे, मल्टीप्लिसिटी ऑफ कॉजेस, इसका मतलब क्या होता है, कल ही बताया था कि स्टैटिस्टिकल डेटा जो है बहुत सारी चीजों के द्वारा, बहुत सारी चीजों के कारण इफेक्ट होता है, affected by multiplicity of causes, बहुत सारी चीजें होती है। जैसे हम लोग को देखो, हम लोग हम लोग खुद बहुत सारी चीजों से इफेक्ट होते हैं, हमारे एग्जाम से हम लोग इफेक्ट होते हैं, हमारे रिलेशन से हम लोग इफेक्ट होते हैं, हमारे घर में क्या बोलते हैं हमारी लड़ाई हो जाए किसी से हम उससे इफेक्ट होते हैं, हमारा बर्थडे आ जाए हम उससे इफेक्ट होते हैं, फेस्टिवल आ जाए हम उससे इफेक्ट होते हैं। तो हम लोग कितने डायनेमिक है। ऐसी स्टैटिस्टिक्स के अंदर जो हम लोग स्टडी करते हैं वो भी बहुत डायनेमिक है, बहुत सारी चीजों के द्वारा इफेक्ट होती है। जैसे मान लो डिमांड, डिमांड कितनी सारी चीजों से, याद है इकोनॉमिक्स में तुम अगर पढ़े होगे डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड, कितनी सारी चीजों से डिमांड इफेक्ट होता है, price of price of the given goods, price of related goods और future expectation of change of price, income of the consumer, taste and preference, कितनी सारी चीजों से इफेक्ट होता है डिमांड। तो affected by multiplicity of causes, मतलब बहुत सारी चीजों से इफेक्ट होता है। रीजनेबल एक्यूरेसी होती है, मतलब एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होता है, रीजनेबली एक्यूरेट होता है। हम लोगों को रिलेशनशिप के द्वारा, अब यहाँ पर एक बच्चे ने मेरे से पूछ भी लिया था डाउट, तो मैं डाउट यहाँ पर कवर करूँगा, पर आगे है वो, आगे मैं बताता हूँ क्या डाउट पूछा था।
Placed in relation to each other, मतलब भाई दो चीजों का आप रिलेशन बनाना चाहते हो, इसलिए आप स्टैटिस्टिक्स का यूज कर रहे हो यहाँ पर, ठीक है। आप दो लोगों के बीच में क्या करना चाहते हो, रिलेशनशिप बिल्ड करना चाहते हो, इसलिए आप स्टैटिस्टिक्स का यहाँ पर यूज कर रहे हो। आप दो चीजों को कंपेयर करना चाहते हो, ठीक है। प्री डिटरमाइंड पर्पस होना चाहिए और ये टोटली बेस्ड है एस्टिमेशंस पे, ठीक है। फिर हम लोग बात किए थे स्टैटिस्टिक्स इन सिंगुलर सेंस पे, तो it refers to technique और method relating to collection, classification, presentation, analysis and interpretation of quantitative data. तो सिंगुलर सेंस में क्या कर रहा हूं मैं, सिंगुलर सेंस में मैं एप्लीकेशन कर रहा हूं ऑफ स्टैटिस्टिकल टूल्स। एकदम सिंपल, एक लाइन में बोलो, application and usage of statistical tools, ठीक है। और प्लूरल सेंस में क्या कर रहा हूं, कलेक्ट कर रहा हूं। सिंगुलर सेंस में क्या कर रहा हूं, यूज कर रहा हूं। एकदम सिंपल देसी भाषा में बोलूं, कलेक्ट कर रहा हूं प्लूरल सेंस में, यूज कर रहा हूं सिंगुलर सेंस। यहाँ पर इसका भी देखो, यहाँ पर फीचर्स मैंने लिख दिया है तुम लोगों के लिए, ठीक है। You can go through, this is just for the sake of revision, okay. Characteristics of statistics क्या था बच्चों, एग्रीगेट ऑफ फैक्ट्स है, affected by large number of causes है, ठीक है। मैं बताया था तुम लोगों को कि अगर मेरे को पाँच लोगों को, पाँच लोगों की मेरे को परफॉर्मेंस चेक करनी है तो मैं स्टैटिस्टिक्स यूज नहीं करूँगा, मैं वर्बली ये काम कर सकता हूँ। पर हाँ, लार्ज नंबर ऑफ डेटा, पूरे इंडिया की पॉपुलेशन बहुत सारी चीजों से अफेक्ट होती है, बहुत बड़ा डेटा के लिए स्टैटिस्टिक्स यूज होता है, और जितना बड़ा डेटा उतनी ज्यादा चीजों से अफेक्ट भी होता है, ठीक है। Statistics always numerically express, statistics को हमेशा न्यूमेरिकली एक्सप्रेस करते हैं। स्टैटिस्टिक्स शुड बी एन्यूमरेटेड और एस्टिमेटेड, एस्टिमेटेड होता है completely. Should be collected in a systematic manner, predetermined purpose और placed in relation with each other, वही बात हो गई, ठीक है। चलो अब उसके बाद importance and scope of statistics के ऊपर हम लोग बात किए थे। तो यहाँ पर हम स्टैटिस्टिक्स का इकोनॉमिक्स के साथ रिलेशन देखे थे कि भाई consumption, production, exchange, econometrics, public finance, input output analysis, ये सब, ठीक है। Not going in detail because कल ऑलरेडी डिस्कस है। स्टैटिस्टिक्स एंड कॉमर्स के ऊपर हम लोग बात किए थे। अब यहाँ पर देखो हमने कुछ नया डाल के दिया है तुम लोगों के लिए, statistics and auditing and accounting. अब जैसा कि तुम लोग को पता है अभी तुम फाउंडेशन लेवल पे हो, पर जैसे तुम इंटर लेवल पे जाओगे, ठीक है, जैसे तुम फाइनल लेवल पे जाओगे, तुम अकाउंटिंग और ऑडिटिंग के बारे में बहुत डिटेल में पढ़ोगे बच्चों, बहुत डिटेल में, क्योंकि हम लोगों का स्ट्रीम में सबसे इंपॉर्टेंट चीजें होती है ये, ठीक है। Statistics is widely used in accounting और ऑडिटिंग। अकाउंट्स और ऑडिट करने जाओगे ना, बहुत ज्यादा लेवल पे तुम ये सब यूज करोगे स्टैटिस्टिक्स डेटा, तुम देख लेना इस बात को। जब तुम अकाउंटिंग करोगे, जब तुम ऑडिटिंग करने जाओगे, you are going to use it, ठीक है। इकोनॉमिक प्लानिंग में भी यूज होता है। इकोनॉमिक प्लानिंग मतलब जो तुम्हारे फाइव ईयर प्लान होते हैं, बचपन में पढ़े थे, क्लास आई थिंक इलेवेंथ में इकोनॉमिक्स में भी था, इलेवेंथ नहीं, इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट में था फाइव ईयर प्लान, और बचपन में uh, उस पर भी सोशल साइंस पे भी पढ़े होंगे। तो वो सब प्लानिंग वैनिंग करने के लिए भी स्टैटिस्टिक्स का बहुत ज्यादा यूज होता है कि कहाँ एग्रीकल्चर में कितना पैसा खर्चा हो रहा है, एजुकेशन में कितना पैसा, हेल्थ में कितना पैसा खर्चा हो रहा है, आगे कितना पैसा खर्चा होगा, है ना। तो ये सब चीजें। स्टैटिस्टिक्स एंड एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोनॉमी में भी स्टैटिस्टिक्स यूज होता है।
मैं पहले बता दे रहा हूँ, बहुत घुस घुस के तुम लोग को नहीं पढ़ना है, ठीक है। ये चीज मैं पहले बता दूं, तुम लोगों को सब सिर्फ पता होना चाहिए कि हाँ भाई यहाँ पर भी यूज होता है स्टैटिस्टिक्स, ठीक है। Statistics were first collected by astronomer for the study of movements of stars and planet, as there <coughs> are a few things which are common between physical science, statistical method. Astronomers apply statistical method to go deep in their study. तो भाई प्लैनेट ऐसे चल रहा है, ये देखो ऐसे, मान लो ये प्लैनेट है, ये ऐसे जा रहा है इस रास्ते में, तो मैं स्टैटिस्टिक्स का यूज करके पता लगा सकता हूँ ना कि आगे कौन सा रास्ता पकड़ेगा। बताओ, फोरकास्टिंग नहीं बोलेंगे इसको कि ये जो रास्ता जो जिस रास्ते में चल रहा है वो रास्ता कहाँ जाएगा, स्टैटिस्टिक्स के थ्रू पता लगा सकता हूँ कि नहीं लगा सकता हूँ? लगा सकता हूँ। तो बस वही है, स्टार्स और प्लैनेट्स की पोजीशन पता लगाना एस्ट्रोनॉमी में। म्यूटोलॉजी, म्यूटोर्स होते हैं ना, उसके बारे में बात कर रहा है। Statistics related to meteorology to compare the present with the past and forecast for the future, either temperature, humidity, air, ba-, barometric pressure, etc. It becomes necessary to average these figures and thus study their trends and fluctuations. तुम्हारे जो वेदर फोरकास्टिंग होती है, कैसे पता चलता है कि वेदर फोरकास्टिंग होगी? स्टैटिस्टिक्स से पता चलता है। दिख रहा है क्लाउड ऐसे भाई चेन्नई से आ रहा है और आगे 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 के स्टेट्स में बढ़ते जा रहा है, तो किस स्पीड से बढ़ रहा है, किस डायरेक्शन में मुड़ रहा है, उस डायरेक्शन के अकॉर्डिंग ही तो इंटरप्रिटेशन होता है कि भाई आने वाले तीन दिन के अंदर महाराष्ट्र पहुंच सकता है, क्योंकि डायरेक्शन महाराष्ट्र का ले रहा है और स्पीड इतनी है कि तीन दिन में महाराष्ट्र के क्लाउड पहुंच जाएंगे। और उस क्लाउड के अंदर पानी है कि नहीं, ह्यूमिडिटी चेक, ह्यूमिडिटी चेक कि उस, उस क्लाउड के अंदर पानी है कि नहीं, वाटर कंटेंट है कि नहीं, वो भी उन लोग स्टैटिस्टिक्स के थ्रू पता कर लेते हैं, डेंसिटी जान के, क्लाउड डेंस-, क्लाउड डेंसिटी के थ्रू। तो इससे उन लोग बताते हैं कि भाई आज मंडे है तो थर्सडे को पानी गिरने वाला है महाराष्ट्र में, इस लेवल का गिरेगा, इतने बजे से इतने बजे तक क्लाउडी वेदर रहेगा। ये सब चीजें उन लोग को सपना आ रहा है कि ऐसे क्लाउड का कॉल, हेलो आज जाऊंगा महाराष्ट्र पानी गिराने, बता देना वेदर फोरकास्टिंग में, ऐसे थोड़ी होता है। स्टैटिस्टिक्स से बेटा हर जगह स्टैटिस्टिक्स बता रहा है कि कहाँ जाएगा, ठीक है। यस भैया, statistics and biology, The development of biological theories has been found to be closely associated with statistical method. Professor Karl Pearson in his Grammar of Science has written that the whole doctrine of heredity rests and statistical basis. तो बोल रहा है बायोलॉजी में भी यूज होता है स्टैटिस्टिक्स, कहाँ यूज होता है वो हमको पढ़ने से मतलब भी नहीं है और हमको पढ़ना भी नहीं है, यूज होता है इतना पता है। कार्ल पियर्सन ने भी अपनी ग्रामर ऑफ साइंस बुक में बोला था, ठीक है। स्टैटिस्टिक्स और मैथमेटिक्स, इसमें कोई सेंस है नहीं, ये तो हम लोग को खुद ही पढ़ना है, ये तो हम ही लोगों को पढ़ना है इस चैप्टर के बाद। स्टैटिस्टिक्स कंप्लीट मैथमेटिकल थ्योरी में यूज होता है, कंप्लीट। तो मैथमेटिक्स और statistics has been closely in touch with each other ever since 17th century when the theory of probability was found to have influence on various statistical methods. ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी थ्योरी के अंदर हम लोगों को ये पता चला कि हम लोग मैथ्स भी यूज कर रहे हैं और स्टैट्स भी यूज कर रहे हैं एट अ सेम टाइम। ठीक है, Boole was right when he said Knowledge of statistics is like knowledge of foreign language or of algebra. It may prove of use at any time under any circumstances. Thus we observe that science without statistics bear no fruit and statistics without science has no roots. अब मेरे को एक बात बताओ, ये क्वेश्चन नहीं आ सकता एग्जाम में, बोलेगा स्टेटमेंट कौन दिया था बताओ कि science without statistics bear no fruit and statistics without science have no root actually, ठीक है। तो ये चीज बोल रहा है कि स्टैटिस्टिक्स मैथ्स भाई क्लोजली रिलेटेड है, प्रोबेबिलिटी इसका बेस्ट एग्जांपल है, प्रोबेबिलिटी देख लो, मैथ्स और stats side by side use होता है वहां पर, ठीक है। प्रोबेबिलिटी हम लोग को पढ़ना भी है ना। हाँ, स्टैटिस्टिक्स रिसर्च में यूज होगा ही होगा, ठीक है। टेक्निक आर इनडिस्पेंसिबल, मैं तुम लोग को बताया था, इनडिस्पेंसिबल मतलब तुम अलग नहीं कर सकते, that are so much important that you can not separate this two things, ठीक है। In research work most of the advancement in knowledge has been taken place because of experiment conducted with the help of statistical method. Statistics and natural science like engineering, physics, chemistry, geology, mathematics, astronomy, medicine, botany, meteorology, zoology etcetera, सब जगह स्टैटिस्टिक्स यूज होता है in a natural science. Statistics in education, there is an extensive application of statistics in education. Statistics is necessary for formulation of policies to start new course, infrastructure required for new course, consideration of facilities available for new course. तो जैसे मान लो कि तुम लोगों को कि न्यू कोर्स लॉन्च करना है, जैसे नया बिजनेस डालना होता है तो स्टैटिस्टिक्स यूज होता है, वैसे कोई नया कोर्स डालना है तो उसके लिए भी स्टैटिस्टिक्स यूज होता है। तुम चेक करोगे कितना रिक्वायरमेंट होगा, क्या फैसिलिटीज लगेंगी, फैकल्टीज कहाँ से लाएंगे, फैकल्टीज की आ, वो कितनी होनी चाहिए, एजुकेशन कितना होना चाहिए, कितने बच्चे इंटरेस्टेड हैं इस कोर्स को परस्यू करने में, ये सब चीजें भी स्टैटिस्टिक्स बताएगा। जैसे मुझे अगर कोई नया कोर्स लॉन्च करना है किसी भी स्ट्रीम के बच्चों के लिए, वेदर it इधर it may be C A, C S और सी एम ए और class eleven twelfth as the case में भी, तो मैं पहले एनालाइज करूंगा ना कि कितने बच्चे रिस्पॉन्स कर रहे हैं उस कोर्स को, कितने बच्चे इंटरेस्टेड हैं, मेरे को कितना इंफ्रास्ट्रक्चर लगेगा, मेरे को कितना टाइम देना पड़ेगा, एनर्जी कितनी लगेगी, कॉस्ट कितना लगेगा, वो सब चीजें मेरे को स्टैटिस्टिक्स तो बताएगी। और स्टैटिस्टिक्स एंड बिजनेस हम लोग कल कर चुके थे। तो ये कुछ मैंने जो एक्स्ट्रा पॉइंट डाले हैं, आपको बस इन्हें रीड मारना है बच्चों, क्या करना है, रीड मारना है सारे पॉइंट्स, दैट्स इट। अच्छे से रीड मार लेना ताकि तुम लोग को बात समझ में आ जाए। लिमिटेशन ऑफ स्टैटिस्टिक्स, तो देखो statistics and its technique are widely used in every branch of knowledge. W I King rightly says science of statistics is the most useful servant but only for great value to those who understand its proper use. तो क्या बोला था डब्ल्यू आई किंग ने, अब ये भी क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में कि उन्होंने क्या बोला था। तो ये बोला था कि science of statistics is the most useful servant, मतलब सबसे ज्यादा काम की चीज है अगर तुमको उसको काम में लेने आता है तो। अब जैसे तुम लोग सोचोगे कि हम लोग को तो फाउंडेशन क्लियर करना है इसलिए पढ़ रहे हैं, बाकी कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो तुम गलत हो।
कल को मान लो तुम लोग अपना खुद का बिजनेस डालते हो, क्यों जरूरी थोड़ी है जॉब ही करोगे या प्रैक्टिसिंग करोगे, मान लो खुद का बिजनेस डाल रहे हो तो कल जब खुद का बिजनेस डालोगे स्टैटिस्टिक्स बहुत काम आएगा। तुम अनजाने में कई बार स्टैटिस्टिक्स का यूज करते हो, तुमको पता भी नहीं रहता ये बात। अरे तुम स्टैटिस्टिक्स, मेरे को एक बात बताओ, तुम लोग कैसे बोल देते हो कि अरे तुम लोग को पता है शर्मा सर जो है वो अगली बार मैथ्स के पेपर में ये वाला क्वेश्चन पक्का देंगे। मैं बोला तुम लोग को कैसे पता? अरे भैया पिछले, पिछले पांच साल से वो इस चैप्टर का ये वाला क्वेश्चन देते ही हैं। तो मैं बोला अच्छा, स्टैटिस्टिक्स का यूज किए तुम लोग, क्या किए तुम लोग? स्टैटिस्टिक्स का यूज किए, यहाँ पर ट्रेंड एनालिसिस किए कि पिछले पांच साल से शर्मा सर ये वाला चैप्टर का क्वेश्चन देते ही हैं पेपर में, तो तुम अपने पास्ट एक्सपीरियंस से ये बात बोल दी अपने जूनियर को कि ये वाला क्वेश्चन आएगा पेपर में। क्यों? क्योंकि शर्मा सर हर पांच साल से दे रहे हैं। ट्रेंड एनालिसिस, ये भी तो स्टैटिस्टिक्स है, तो स्टैटिस्टिक्स का यूज तो बेटा तरीके से करते हो। अब ये देखो limitation, statistics does not deal with individual items, बता दिया था मैं कल ही, ठीक है। Deal with quantitative item only, average के बेसिस पे है, इंटायर स्टोरी रिवील नहीं करता, वही सौ और टेन, हंड्रेड, हंड्रेड और टेन वाला एग्जांपल याद होगा तुम लोग को। मिस यूज किया जा सकता है। अच्छा, बच्चे पूछ, बच्चे ने पूछा था भैया ये वाला, ये वाला चीज हमको नहीं समझ में आया, ये बताओ। सुनो बेटा, statistics data should be uniform and homogeneous. मेरे को एक बात बताओ, क्या स्टैटिस्टिक्स मेरे को इस चीज में हेल्प कर सकता है कि मैं क्लास ट्वेल्थ के बच्चों की एज को, ए, क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के वेट को, वेट को हर साल मेरे स्टेट में कितना चावल आता है, हर साल मेरे स्टेट में कितना किलो, कितना क्विंटल चावल आता है, उससे कंपेयर कर रहा हूं। क्या स्टैटिस्टिक्स कंपेयर कर पाएगा इस चीज को? तुम बोलोगे अनरियलिस्टिक है, बोलोगे कि नहीं बोलोगे? अनरियलिस्टिक है। क्या सिर्फ मैं एज को एज से, हाइट को हाइट से, वेट को वेट से, क्या ऐसी कंपैरिजन पॉसिबल है? फटाफट से बताओ, क्या ऐसी कंपैरिजन पॉसिबल है कि किसी एक क्लास के बच्चों के एवरेज वेट को किसी दूसरे क्लास के बच्चों के या किसी दूसरे स्कूल के बच्चों के वेट के साथ कंपेयर करो, किसी एक क्लास के बच्चों के हाइट को किसी दूसरे क्लास के बच्चों के हाइट के साथ कंपेयर करो, ठीक है। मतलब क्या स्टैटिस्टिक्स सिर्फ एक ही, जब डेटा यूनिफॉर्म होता है या होमोजीनियस यानी कि सेम टू सेम नेचर का होता है तभी स्टैटिस्टिक्स कम्स इनटू पिक्चर। फटाफट से बताओ, फटाफट से बताओ, जब data same to same nature का होता है, यूनिफॉर्म नेचर, होमोजीनियस नेचर का होता है, क्या तभी, क्या तभी स्टैटिस्टिक्स वर्क कर सकती है? यस। तो वही बोल रहा है कि ये तो एक ड्रॉबैक हो गया ना, मेरे को हेट्रोजीनियस डेटा चाहिए, मेरे को हेट्रोजीनियस डेटा का कंपेयर करने का मन कर रहा है, मेरा मन, मैं कुछ भी करूं।
तो कर सकता हूं? नहीं, स्टैटिस्टिक्स बोलता है मैं सॉरी, मैं इस चीज में असमर्थ हूं, मैं आपको हेट्रोजीनियस डेटा का कंपैरिजन नहीं करवा सकता, ठीक है। तो ये चीज है। तो यहाँ पर ये आपकी लिमिटेशंस हो गई, पॉसिबल लिमिटेशंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स। फिर हम लोग देख रहे थे डेटा कितने टाइप का होता है, दो टाइप का होता है, ठीक है। तो दो टाइप का डेटा क्या होता है, प्राइमरी डेटा और secondary data. What do you mean by primary data? It's the data collected by particular person और ऑर्गेनाइजेशन फॉर his own use. मैं खुद जाके डेटा कलेक्ट करके आ रहा हूं, प्राइमरी डेटा। मैं किसी का ऑलरेडी कलेक्टेड डेटा यूज कर रहा हूं, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो इंटरनेट से निकाल लिया, नेट से डाउनलोड कर लिया पीडीएफ, उस डेटा को मैं अपने रिसर्च में यूज कर रहा हूं, सेकेंडरी डेटा। तो this is first hand data, first hand data, this is second hand data. ये फ्रेशली कलेक्टेड बाय मी है और ये मैं नहीं कलेक्ट किया हूं, किसी और ने कलेक्ट किया था, मैं बस उसको यूज कर रहा हूं। तो ये क्या होता है, मेरा प्राइमरी और सेकेंडरी डेटा का डेफिनेशन होता है, ठीक है। Methods of collection of primary data किस किस तरीके से करते हैं भाई, डायरेक्ट पर्सनल ऑब्जर्वेशन, अरे फिर ये ऑब्जर्वेशन हो गया, ये डायरेक्ट पर्सनल वो है इन्वेस्टिगेशन है, खुद जाओ और इन्वेस्टिगेट करके आओ। इनडायरेक्ट ओरल इन्वेस्टिगेशन किसी थर्ड पार्टी के थ्रू जिसको उस बारे में नॉलेज हो, इसका एक अच्छा एग्जांपल मैं दिया भी था, तुम लोग को याद होगा, ठीक है। Estimate from the local sources and correspondence, local source और कॉरेस्पॉन्डेंस को पकड़ लो, क्वेश्चनायर के थ्रू करवा लो और एन्यूमरेटर्स के थ्रू करवा लो। एन्यूमरेटर्स मतलब पर्सन को हायर करो, उन लोग को एक मेथोडोलॉजी बता दो कि भाई ऐसे ऐसे डेटा कलेक्ट करना है और फैला दो पूरे हर जगह जहां जहां तुमको डेटा, जैसे for example government population census के लिए करती है तो तुम लोगों को पता होगा, अगर तुम देखे हो आंटी या कोई अंकल लोग तुम्हारे घर आते हैं, तुम्हारे से पूरा डेटा लेते हैं कि आपके घर में कितने मेंबर है, कितने साल के हैं, ठीक है, क्या क्या चीज है, पूरा डिटेल लेके जाते हैं, तो वो होता है इन्वेस्टिगेशन थ्रू एन्यूमरेटर, ठीक है। क्या क्या मेथड्स है, अच्छा देखो, अब जैसे मान लो तुम लोगों से सोर्सेज ऑफ सेकेंडरी डेटा पूछा, बाई चांस अगर एग्जाम में क्वेश्चन आया what are the sources, primary data तो तुम लोग को पता चल गया पांच है, एक दो तीन चार पांच है। अगर सेकेंडरी डेटा का सोर्सेज पूछ लिया तो बताना दो सोर्सेज है मेरे पास, पहला पब्लिश्ड और दूसरा अनपब्लिश्ड, ठीक है। पब्लिश डेटा और unpublished data, for example government official website, magazines etcetera. और अनपब्लिश्ड डेटा मतलब फ्रेंड से ले लिया, खत्म। तो अगर तुमसे क्वेश्चन पूछ दिया what are the sources of collection of secondary data, बोलना दो ही तरीके हैं भाई, या तो पब्लिश डेटा उठा लो गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट से, मैगजीन से, जो प्रॉपर पब्लिश हुआ है, और या तो अनपब्लिश डेटा उठा लो, फ्रेंड से ले लो अपने, तुम्हारा फ्रेंड कलेक्ट किया था डेटा उसी से ले लो, कुछ भी किसी भी रिसर्च के ऊपर फ्रेंड कलेक्ट किया उससे ले लो, अनपब्लिश्ड है उसका डेटा पब्लिश थोड़ी हुआ है कहीं पर, तो ये होता है। और बाकी मैं तुम लोगों को बताया था कि एग्जाम्पल्स हैं ये सारे कि कहाँ कहाँ से तुम ले सकते हो, ठीक है, सेकेंडरी डेटा को। चलो ये बात हो गई थी। नेक्स्ट अब हम लोग आ रहे हैं क्लासिफिकेशन ऑफ डेटा के ऊपर। कल क्या, क्या हमारी कल की क्लास में सिर्फ यहीं तक बात हुई थी? यस भैया। अब हम नेक्स्ट आ रहे हैं क्लासिफिकेशन ऑफ डेटा। तो देखो सेक्रिस्ट ने बोला था कि classification is the process of arranging data into sequence and group according to their common characteristics और separating them into different but related parts. जैसे मान लो हम लोग कोई डेटा कलेक्ट करके लाए, एकदम रॉ डेटा, रॉ डेटा मैं, मैं कलेक्ट करके आया भाई, पचास लोग हैं, एक जन, एक जन, एक जन चाय पीता है, एक जन कॉफी पीता है, एक जन कुछ नहीं पीता है, ऐसे करके मैंने तीन कैटेगरी बनाई कि फिफ्टी लोगों का मैं डेटा लगा के लाया, एक जन कॉफी पीता है, एक चाय पीता है, कोई नहीं पीता। अब ये डेटा ऐसी फैला हुआ है, मैं पेज में ऐसे ही लिख के आ गया, मैं अपनी डायरी लेके गया, ये मेरी डायरी है तुम लोगों को पता है, मैं अपनी डायरी लेके गया, उसमें ऐसे ही लिख दिया, यहाँ भाई आ, शर्मा जी चाय पीते हैं, वर्मा जी कॉफ़ी पीते हैं, ठीक है, चटर्जी जी कुछ नहीं पीते हैं, है ना, ग्रीन टी वाले हैं, तो मेरा सर्वे चाय कॉफ़ी के ऊपर है तो मैं कुछ नहीं पीते मैं लिख दिया, ऐसे करके मैं करके आ गया था। तो भाई एकदम ऑर्गेनाइज डेटा है, ऐसे ही पड़ा हुआ मेरे डायरी में। मैं क्या करूंगा, मैं टेबल बनाऊंगा, उस टेबल में मैं लिखूंगा पर्टिकुलर्स, ठीक है, पर्टिकुलर्स में मैं लिखूंगा टी, कॉफी, बोथ, नथिंग। उसमें लिखूंगा फिर यहां पर फ्रीक्वेंसी, तो चाय पीने वाले बीस लोग हैं, कॉफी पीने वाले दस लोग हैं, पांच लोग ऐसे जो दोनों पीते हैं और पांच लोग ऐसे जो कुछ नहीं पीते, टोटल फिफ्टी लोग हो गए, सॉरी फोर्टी लोग, टोटल कितने हो गए, फोर्टी लोग हो गए, ठीक है। तो बस वही एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल, बट पॉइंट ये है, अब क्या डेटा ज्यादा स्ट्रक्चर्ड वे में हो गया, क्लासीफाई कर दिया ना मैं, तो ज्यादा स्ट्रक्चर्ड वे में हो गया डेटा, तो इससे क्या सामने वाले को अच्छा दिखता है, अट्रैक्टिव कंपैरिजन हो पाता है। अब मैं ऐसे देख पाऊंगा, अब सोचो मैं यहाँ पर ऐसे डायरी में पढ़ रहा हूँ, देखो अच्छा शर्मा जी चाय पीते हैं और कौन चाय पीता है, तो कॉफी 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 कॉफी, इसको छोड़ो, हाँ ओके ये चाय पीते हैं, हम्म, और कौन, फिर पेज पलटा, फिर ऐसे ढूंढ रहा हूँ भाई मैं अपनी कॉपी में, कंपैरिजन कैसे करूँ अच्छे से, एक पेज में यहाँ लिखा एक पेज में वहां, तो उसको क्या स्ट्रक्चर्ड वे में जमा दो, तो उसको बोलते हैं क्लासिफिकेशन। अरेंज करो डेटा को into a sequence and group according to their common character. चाय वालों को एक जगह, कॉफी वालों को एक जगह, मैन को एक जगह, वुमेन्स को एक जगह, लिटरेट को एक जगह, इलिटरेट को एक जगह, ऐसा।
और separating them into different but related parts. मतलब एक टेबल बनाओ अच्छे से, टेबुलर प्रेजेंटेशन करो और उसमें अलग-अलग टेबल बना के लिखो, कॉलम बना बना के कि भाई ये लोग चाय पीते हैं, ये लोग नहीं पीते, ये मैन है, ये वुमेन है, इनमें से इतने लोग लिटरेट है, इतने लोग इलिटरेट है, ऐसा। तो ये होता है क्लासिफिकेशन ऑफ डेटा। तो यहाँ पर लेमैन डेफिनेशन देखो, classification the process of arranging things into group और classes according to their resembling and affinities and give expression to the unity of attributes that may exist among a diversity of individual. बच्चे बोलेंगे भैया बाकी सब तो ठीक है, इसका मतलब बताओ। रिजेम्बलेंस मतलब पता होगा, बिलोंग करना, बिलोंग्स टू, ठीक है। एट्रीब्यूट्स मतलब क्या होता है? एट्रीब्यूट्स मतलब होता है तुम्हारे अंदर का वो फीचर, तुम्हारे अंदर का वो फीचर, तुम्हारे अंदर की खूबी। जैसे मान लो मैं तुम लोगों को बोल रहा हूँ, अच्छा एट्रीब्यूट और वेरिएबल के ऊपर आगे चर्चा है ना, पर इस डेफिनेशन में तुम लोगों को बता दूं, बाकी सब तो चीजें अंडरस्टूड है, एट्रीब्यूट का मतलब बता दूं। जैसे मान लो तुम सत्यवादी हरिश्चंद्र हो, तो मैं बोलूँगा तुम ऑनेस्ट हो, और ऑनेस्ट क्या होता है? एट्रीब्यूट होता है। सिंपल एक क्राइटेरिया बताता हूँ, किसी भी चीज को आप एट्रीब्यूट कब बोल सकते हो? जब आप उसको कैलकुलेट नहीं कर सकते। How can I calculate your honesty? मैं बोल सकता हूँ क्या भाई इसकी ऑनेस्टी छ-, आ, 10 में से 6 है, इसकी ऑनेस्टी 8 में से दस, अ, अ, ये 10 में से 8 है, इसकी ऑनेस्टी 10 में से 2 है। ऐसे मैं कर सकता हूँ क्या? तुम लोग बताओ फटाफट से, क्या मैं ऑनेस्टी को ऐसे कैलकुलेट कर सकता हूँ? तुम लोग बताओगे, मैं नहीं। Can I calculate honesty? No, of course not. It's a big no, I can not calculate honesty. तो ऑनेस्टी इज एन एट्रीब्यूट। और वेरिएबल किसको बोलते हैं? अब यहाँ पर वो नहीं लिखा हुआ है पर मैं बता देता हूँ। वेरिएबल उस चीज को बोलते हैं जिसको मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ। कोई भी ऐसी चीज, जैसे मान लो तुम्हारी हाइट मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ 6 मान लो, ठीक है, बोलते हैं ना 5 8 6, कैलकुलेट कर सकता हूँ। तुम्हारा वेट 70 के जी, 80 के जी, 55 के जी, 60 के जी, कैलकुलेट कर सकता हूँ। वेरिएबल है। जो चीज कैलकुलेट कर सकता हूँ वेरिएबल है, जो चीज कैलकुलेट नहीं कर सकता एट्रीब्यूट है। ठीक है, चलो खैर ये तो मुद्दा ही नहीं था अभी बात करने का। आगे बढ़ो, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ क्लासिफिकेशन क्या है? क्लासिफिकेशन का मीनिंग सबको क्लियर है बच्चों? फटाफट से बता दो, क्या आपको क्लासिफिकेशन का मीनिंग क्लियर है? क्या आपको समझ में आ गया कि डेटा को स्ट्रक्चर्ड वे में जमाना, टेबल बना के, डायग्राम बना के, अपनी, अपनी बचपन में क्लास 6 7 की कला का प्रदर्शन करके किसी डेटा को जमाना क्लासिफिकेशन कहलाता है। ओके, ऑब्जेक्टिव ऑफ क्लासिफिकेशन क्या है? सिंप्लीफिकेशन एंड ब्रीफनेस। किसी भी डेटा को सिंप्लीफाई करना और ब्रीफ में समझाना, ये होता है क्लासिफिकेशन का पहला ऑब्जेक्टिव। दूसरा यूटिलिटी। भाई कुछ यूटिलिटी बाहर निकलेगा उसको जमाओगे तो।
उसको जब तुम जमा लोगे, कुछ कुछ उससे प्रोडक्टिविटी, कुछ कैलकुलेशंस हो पाएंगी क्या? मेरे को फटाफट से बताओ। अगर तुम किसी डेटा को, ये थ्योरी में लिखा हुआ है, शर्मा जी कॉफी पीते हैं, चटर्जी जी कुछ नहीं पीते हैं, वर्मा जी चाय पीते हैं, ऐसे पूरा थ्योरी लिखा हुआ है। ये देखो, ये पूरा मैंने यहां तक पूरा थ्योरी लिख दिया। मेरे को एक बात बताओ, इस थ्योरी से कुछ यूटिलिटी बाहर निकाल पाओगे? कुछ अच्छा कैलकुलेशन, कुछ अच्छा एवरेज वेवरेज, कुछ भी ऐसे, मतलब कुछ फ्रूटफुल था जो तुम मेरे को सामने कम्युनिकेट नहीं निकाल पाओगे, ऑफ कोर्स not. But अगर आप डेटा को अच्छे से क्लासीफाई कर दो तो उससे कुछ यूटिलिटी बाहर आएगी, कुछ यूजफुलनेस बाहर आएगी, ठीक है। नेक्स्ट है डिस्टिंक्टिव, डिस्टिंक्टिवनेस, मतलब किसी भी आ, आ, डेटा को डिस्टिंग्विश करना from, from various segments like attribute के बेसिस पे तुम डेटा को क्या कर सकते हो, डिस्टिंग्विश कर सकते हो, ठीक है। अलग अलग चीजों को अलग अलग एट्रीब्यूट्स के बेसिस में, अलग अलग उसके बेसिस पे, फीचर्स के बेसिस पे उसको तुम सामने वाले को दिखा सकते हो कि भाई इतने पर्सन लोग ये करते हैं, इतने पर्सन मैन है एक सोसाइटी के अंदर, इतने पर्सन फीमेल है, ठीक है, मेल और फीमेल। अब इसमें से इतने लोग लिटरेट है, इतने लोग इलिटरेट है, इसमें इतने लिटरेट, इतने इलिटरेट। अब लिटरेट में इतने लोग ग्रेजुएटेड है, इतने ग्रेजुएटेड नहीं है। तो ऐसे इससे क्या होगा, तुम डिस्टिंग्विश कर सकते हो डेटा को on the basis of various benchmark. Comparability हो पाएगी, कंपेयर कर पाओगे डेटा को, जितने सुंदर जमाओगे उतनी अच्छी कंपैरिजन होगी, ठीक है। साइंटिफिक अरेंजमेंट है, साइंटिफिकली अरेंज कर पाओगे उसको। साइंटिफिकली अरेंजमेंट मतलब ग्राफ्स का यूज कर लोगे, ठीक है, बार डायग्राम्स का यूज कर लोगे, पाई चार्ट का यूज कर सकते हो। ये सब चीजें हम लोग आगे पढ़ेंगे क्या होता है ये सब, ठीक है। तो वही चीज है। और अट्रैक्टिव और इफेक्टिव दिखेगा, सुंदर दिखेगा, सुंदर, सुंदर को जानते हो ना, हाँ, और इफेक्टिव दिखेगा, ठीक है, इफेक्टिव दिखेगा। चलो, characteristics of a good classification. एक गुड क्लासिफिकेशन कैसा होना चाहिए? कॉम्प्रिहेंसिव होना चाहिए, मतलब भाई क्लासिफिकेशन का मतलब ये नहीं कि तुम डेटा ही गायब कर दो, पता चला तुम उसको सुंदर दिखाने के चक्कर में आधा डेटा ही गायब कर दिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। कॉम्प्रिहेंसिव होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, होमोजिनिटी होनी चाहिए ताकि कंपैरिजन हो पाए, सूटेबिलिटी होनी चाहिए, जो मेरे को करना है, जो मेरे को सर्वे करना है उसके लिए सूटेबल भी होना चाहिए, ठीक है। स्टेबल होना चाहिए, स्टेबल मतलब, स्टेबल मतलब तुम्हारा भाई क्लासिफिकेशन ऐसे नहीं होना चाहिए एक उधर जा रहा है उधर जा रहा है, स्टेबिलिटी मेंटेन नहीं है। स्टेबिलिटी मतलब एक कॉमन बेंचमार्क में होना चाहिए। जैसे मान लो तुम एक चीज करोड़ में दिखा रहे हो, एक चीज रुपीज में दिखा रहे हो, तो कहां करोड़ कहां रुपीस। वैसे इसके लिए भी एक सोल्यूशन है, पर बात ये डेटा स्टेबल होना चाहिए, वॉलेटाइल डेटा नहीं होना चाहिए। वॉलेटाइल डेटा मतलब ये ऐसा, ये ऐसा नहीं होना चाहिए भैया ये तो हमारी हार्ट बीट है, हाँ तुम्हारी हार्ट बीट नहीं होनी चाहिए, ठीक है, हाँ। और इलास्टिक होना चाहिए डेटा। इलास्टिक मतलब ये होता है कि ऐसा क्लासिफिकेशन आप करो कि बाद में अगर मेरे को जरूरत पड़े कुछ एडिट करने का, मतलब कुछ प्लस माइनस करने की मेरी इच्छा हो रही है कि भाई कुछ डेटा मैं ऐड कर देता हूँ, कुछ डेटा से हटा देता हूँ, ये चीज काम की नहीं है, ये चीज काम की है, तो वो चीज अनेबल होनी चाहिए कि इतना स्टैटिक बना दिए, इतना स्टैटिक बना दिए कि अब उसमें कुछ प्लस माइनस ही नहीं कर पा रहा हूँ, कुछ डेटा हटाना है, अरे यार ये तो नहीं हो पाएगा, डेटा हटाओगे टेबल अच्छा नहीं दिखेगा, ऐसे नहीं करना, ठीक है। इतना फ्लेक्सिबल होना चाहिए, इलास्टिक, इलास्टिक को छोड़ो, यहाँ फ्लेक्सिबिलिटी लिखो, इतना फ्लेक्सिबिलिटी होना चाहिए कि डेटा में कुछ बाद में एडिशन सब्ट्रैक्शन पॉसिबल हो, ठीक है। जैसे तुम्हारे नोट्स में हमेशा बोलता हूँ ऐसे बनने चाहिए कि भाई थोड़ा जगह छोड़ दिए करो, इतना भी यहाँ, ये कुछ बच्चे क्या करते हैं यहाँ से चालू करते हैं यहाँ तक लिखते हैं, तो बाद में अगर रिवीजन के टाइम पे मान लो कुछ एडिशन सब्ट्रैक्शन कराने की आवश्यकता पड़ गई, कहाँ लिखोगे? थोड़ा बहुत जगह छोड़े करो अपने पेज में, ठीक है, छोड़ दिए करो, कभी कभी मैं भी छोड़ देता हूँ, यहाँ तो नोट्स में नहीं छोड़ा हूँ, ये देखो हर जगह पर तुमको थोड़ी बहुत जगह यहाँ दिखेगी, और ये मेरी आदत ही है, मैं अपने जो खुद के नोट्स बनाता हूँ अपनी कॉपी में अपने पढ़ाई के, उसमें भी मैं छोड़ता हूँ, होने चाहिए। अच्छा अच्छा चलो, बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन, मतलब जब आप क्लासिफिकेशन करोगे किस बेसिस पे करोगे आपको ये बताना है, ठीक है। चलो बेटा बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन देखना, ज्योग्राफिकल क्लासिफिकेशन और स्पेशियल क्लासिफिकेशन दोनों एक ही चिड़िया का नाम है। This classification of data is based on geographical और लोकेशन डिफरेंट ऑफ द डेटा, मतलब ज्योग्राफिकल लोकेशन, भाई नाम में आंसर है बेटा, मैं और क्या बोलूं, नाम में आंसर है कि जो तुम्हारी जगह, प्लेस, स्टेट के नाम, कंट्री के नाम के बेसिस पे जो होता है, ठीक है, उसके बेसिस पे जो तुम्हारा डेटा का क्लासिफिकेशन होता है उसको हम बोलते हैं ज्योग्राफिकल और स्पेशियल, ठीक है। नेक्स्ट है क्रोनोलॉजिकल क्लासिफिकेशन और temporal. When the data are classified on the basis of time it is known as chronological classification, like 2000, 2001, 2002, 2003, ऐसे जो हम लोग टाइम के बेसिस पे जो डेटा का क्लासिफिकेशन करते हैं ना, उसको अपन बोलते हैं क्रोनोलॉजिकल क्लासिफिकेशन और टेम्पोरल। तो क्या बताया मैंने अभी तक, ज्योग्राफिकल और स्पेशियल, जगह के बेसिस पे महाराष्ट्र, कोलकाता, दिल्ली, छत्तीसगढ़, ठीक है, मध्य प्रदेश, चेन्नई, ठीक है, ये सब मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, प्लेस के बेसिस पे, प्लेस जगह के बेसिस पे क्लासिफिकेशन कर रहे हैं, ज्योग्राफिकल, टाइम के बेसिस पे कर रहे हैं क्रोनोलॉजिकल। फिर है qualitative classification. Classification is according to the quantities and attributes of the data. तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग एट्रीब्यूट्स के बेसिस पे डेटा क्लासीफाई कर रहे हैं। एट्रीब्यूट्स मैं तुम लोग को बताया था क्या होता है एट्रीब्यूट्स। एट्रीब्यूट्स मतलब होता है ऐसी चीज जिसको आप मेजर नहीं कर सकते, ठीक है। Attributes are those thing which can not be measured. तो ये बात समझ में आई? यस भैया। फिर दिस क्लासिफिकेशन में be of two type, simple classification और मैनीफोल्ड क्लासिफिकेशन। जैसे ये देखो, एक मिनट, ये तो उल्टा हो गया, ये इसका एग्जाम्पल यहाँ आ गया और इसका एग्जाम्पल यहाँ आ गया। ओ माय गॉड, चलो ठीक है, इसको हम एडिट कर देंगे। ये एक्चुअल में इसका एग्जाम्पल यहाँ आ गया, इसका एग्जाम्पल यहाँ पर आ गया। ठीक है, ठीक है बच्चे, इसको ध्यान में रखना। हाइट और वेट जो है वो अपना क्वांटिटेटिव का एग्जाम्पल है, और honesty, beauty, married, single, Hindu, Muslim, Sikh, Christian on the basis of caste, ये अपना इसका एग्जाम्पल है क्वालिटेटिव का। ठीक है, तो ये उल्टा पुल्टा कर लेना, मतलब तुम लोग मत करना, मैं ही करूंगा ऑफकोर्स। ठीक है, उल्टा पुल्टा करके तुम लोग को दे दूंगा। तो ये देखो पहले सिंपल और मैनीफोल्ड क्या होता है समझना, इसके लिए we need to add a page बच्चों। ये देखो, जैसे मान लो मैं क्लासिफिकेशन कर रहा हूँ, सिंपल, हाउ मेनी मेल और females are there, that's it, this is the simple classification कि हाउ मेनी मेल्स और females are there, simple classification. Society में कितने मेल है कितने फीमेल है बता दो, बस सिंपल क्लासिफिकेशन। मैनीफोल्ड क्या होता है, अब हो गया ना, इसी में मैनीफोल्ड भी बना के दिखा रहा हूं। मेल्स में से कितने लिटरेट हैं और कितने इलिटरेट हैं, यहां पर भी कितने लिटरेट हैं और कितने इलिटरेट हैं, फिर इसमें भी लिटरेट में भी कितने ग्रेजुएटेड हैं और कितने, इसमें भी कितने ग्रेजुएटेड हैं और कितने नॉट ग्रेजुएटेड हैं। ठीक है, तो ये क्या हो गया, मैनीफोल्ड। मैनीफोल्ड बच्चों मतलब बहुत सारा देख रहे हो, मेल फीमेल, मेल फीमेल के अंदर लिटरेट और इलिटरेट, लिटरेट के अंदर भी ग्रेजुएटेड नॉट ग्रेजुएटेड, तो ये मैनीफोल्ड हो गया। और सिंपल क्या होता है, बस मेल फीमेल हो गया, खत्म। Classification of data on the basis of only single benchmark whether it is male और फीमेल, दैट्स इट। तो इसको अगर नोट करना चाहो तो नोट कर सकते हो दोनों के एग्जाम्पल में, सिंपल और मैनीफोल्ड में। चलो बेटा जी हो गया, यस, तो ये बात हो गई। इसके बाद देखो, इसके बाद आ रहा है मेरा क्वांटिटेटिव, हो गया मेरा, ये समझ में आ गया सिंपल और मैनीफोल्ड, बिल्कुल भैया बिल्कुल बात समझ में आ गई। अब देखो क्वांटिटेटिव और numerical classification data are classified to classes और groups on the basis of their numerical values.
Quantitative classification is also called classification by variables. मैं तुम लोग बताया था एट्रीब्यूट का मतलब, एट्रीब्यूट मतलब marriage, single, honesty, dishonesty, beautiful, ugly, religion, ठीक है। ये क्या हो गया मेरा एट्रीब्यूट हो गया, इसको मैं मेजर कर सकता हूँ, मैं मेजर कर सकता हूँ कितने हिंदू है भाई बता तो। बोलेगा मैं 8 में से 10 हिंदू हूँ, ऐसा भाई मैं कैसे नंबर में कैसे भैया तू कितना, कितना ब्यूटीफुल है, मैं 100% ब्यूटीफुल हूँ। अब अपने आप को तो सब 100% बोलेंगे, अब कोई मेरे से पूछेगा तो तू 80% है, तू 40%, तू 60, भाई पॉसिबल ही नहीं है ऐसे, ये तो कोई बेंचमार्क ही नहीं है। तू कितना मैरिड है, मैं, मैं तो अभी, अभी तो मैं 60% मैरिड हूँ, ऐसे, ऐसा कोई बोलता है क्या? नहीं बोलता है, ठीक है। तू कितना ऑनेस्ट है? बिल्कुल नहीं। तुम खुद सोच के देखो, ये सारी चीजें जो हैं ये, ये काउंटेबल है ही नहीं, these are not countable at all, ठीक है। तो ये क्या है मेरे क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन है, और क्वांटिटेटिव में क्या आ जाएगा मेरा हाइट, वेट, ये सब, ठीक है। क्लियर हो गई बात? यस भैया। चलो अब concept of variable, a character और a phenomenon which is capable of being measured और change its value over time is called a variable. तो क्या होता है वेरिएबल? ऐसी चीज जो कि कैपेबल ऑफ बीइंग मेजर्ड है। फॉर एग्जांपल मैं बोला ना हाइट, वेट, तो ऐसी चीजें जिसको मेजर किया जा सकता है, मेजरेबल है, मेजरेबल है, तो capable of being measured called variable, ठीक है। तो वेरिएबल में भी इधर डिस्क्रीट वेरिएबल और कंटिन्यूअस वेरिएबल। तो discrete variable, these are those variables that increase in jump और इन कंप्लीट नंबर, और continuous variable that assume a range of, ठीक है। तो देखो क्या होता है, समझना, डिस्क्रीट और कंटिन्यूअस क्या होता है, समझो बच्चा पार्टी। डिस्क्रीट वेरिएबल मतलब ऐसा वेरिएबल जिसका एक स्टैटिक नंबर है। जैसे मान लो क्लास में लेट्स से 50 बच्चे हैं, 50 बच्चे हैं क्लास में, तो मैं टेस्ट लिया 40 मार्क्स का, 40 मार्क्स का टेस्ट लिया ऑफ 50 स्टूडेंट्स। सेम चीज यहाँ भी हुई ना, सेम चीज यहाँ भी हुई। तो देखना मैं इसको जब डिस्क्रीट में, अ, रिप्रेजेंट, डिस्क्रीट वेरिएबल की तरह दिखा रहा हूँ और जब कंटिन्यूअस वेरिएबल की तरह दिखा रहा हूँ, दोनों में अंतर देखना। मैं बोला भाई मार्क्स, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, क्लासिफिकेशन कर रहा हूं ऑफ कोर्स। तो दस मार्क्स आए हैं चार बच्चों के, बीस मार्क्स आए हैं सोलह बच्चों के, तीस मार्क्स आए हैं दस बच्चों के, कितना हो गया ये, थर्टी हो गया ना, थर्टी फाइव मार्क्स आए हैं हम्म, पांच बच्चों के, और फोर्टी मार्क्स आए हैं पंद्रह बच्चों के। मेरे क्लास में होशियार बच्चे ज़्यादा हैं, पंद्रह पाँच बीस हो गया, तीस चालीस, हाँ फिफ्टी हो गए टोटल, फिफ्टी स्टूडेंट्स। चालीस मार्क्स का टेस्ट था तो चालीस मार्क्स से ज़्यादा आ नहीं सकता, हाँ चालीस मार्क्स से कम आ सकता है। तुम बोलोगे वैसे तुम लोगों को ये डेटा अप्रोप्रिएट नहीं दिखेगा क्यों, क्योंकि ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि डॉट चार बच्चों के दस मार्क्स आए, डॉट बीस मार्क्स आए सोलह बच्चों के, डॉट तीस मार्क्स आए दस बच्चों के, डॉट पैंतीस मार्क्स आए पांच बच्चों के और डॉट चालीस मार्क्स आए पंद्रह बच्चों के, ऐसा हो ही नहीं सकता। पर अपन एग्जाम्पल ले रहे हैं तो हम लोग एक ऐसा स्टैटिक एग्जाम्पल लेते हैं ताकि हम दोनों को कंपेयर कर सकें। तो इसको हम लोग बोलते हैं डिस्क्रीट वेरिएबल, मतलब एक स्टैटिक नंबर होता है और वो नंबर कितने बार सेम नंबर रिपीट हुआ है। जैसे दस मार्क्स चार लोगों को मिले हैं तो ये उसका देखो लिखा हुआ है चार स्टूडेंट। वैसे ही बीस मार्क्स सोलह बच्चों को मिले तो सोलह बार रिपीट हुआ है। तीस मार्क्स दस बच्चों को मिले दस बार रिपीट हुआ है। पैंतीस मार्क्स पांच बच्चों को मिले, चालीस मार्क्स पंद्रह बच्चों को मिले। इसको बोलते हैं डिस्क्रीट वेरिएबल, मतलब एक स्टैटिक नंबर रहेगा और वो कितने बार रिपीट हुआ है वो यहां दिखेगा। कंटिन्यूअस वेरिएबल देखो, मार्क्स नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जीरो से टेन, टेन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से थर्टी, थर्टी से फोर्टी। ठीक है, तो जीरो से टेन मार्क्स कितने बच्चों को मिले, लेट से बारह बच्चों को मिले। जीरो से टेन के बीच में बारह बच्चे हैं, अभी तो मे बी उन लोगों को जीरो मिला हो, वन मिला हो, टू मिला हो, थ्री मिला, टेन तक कुछ भी मिला हो सकता है। टेन से टेन से ट्वेंटी कितने बच्चों को मार्क्स मिले, आठ बच्चों को। ट्वेंटी से थर्टी बीस बच्चों को मिले, ठीक है, और थर्टी से फोर्टी दस बच्चों को मिले, टोटल फिफ्टी स्टूडेंट्स। इसको बोलते हैं कंटिन्यूअस वेरिएबल। मतलब यहां पर देखो तुम्हारा स्लैब है, स्लैब जीरो से टेन का एक स्लैब है, टेन से ट्वेंटी का स्लैब है, ट्वेंटी से थर्टी का स्लैब है और थर्टी से फोर्टी के स्लैब्स हैं। उस स्लैब के अंदर जितने बच्चे आ रहे हैं उतने बच्चे मैंने उसके सामने लिख दिया है कि भाई जीरो से टेन बारह बच्चों को मार्क्स मिले, टेन से ट्वेंटी आठ बच्चों को मार्क्स मिले, ट्वेंटी से थर्टी बीस बच्चों को मार्क्स मिले और थर्टी से फोर्टी दस बच्चों को मार्क्स मिले। और डिस्क्रीट में क्या था, डॉट मैं बोल रहा था, जो कि ये थोड़ा सा इनअप्रोप्रिएट है यहाँ पर ये एग्जाम्पल, पर फिर भी लेट्स से, तो बस यही है डिस्क्रीट और कंटिन्यूअस वेरिएबल का मतलब। आई एम एक्सपेक्टिंग कि आप इसको नोट कर लोगे, नोट इट डाउन फास्ट।
ओके बच्चा party, again I am repeating once again, discrete series मतलब ऐसा वेरिएबल जिसका कोई एक, ये देखो यहाँ पर कोई एक बेंचमार्क है और वो कितने बार रिपीट हुआ है वो यहाँ बताना है। How many times the same thing repeated. तो 10 मार्क्स चार बच्चों को मिली है, तो मतलब चार बार क्लास में 10 मार्क्स आया है। 20 मार्क्स 16 बार रिपीट हुई है, 16 बच्चों को 20 मार्क्स आया है। 30 मार्क्स 10 बच्चों को आया है, 35 मार्क्स 5 बच्चों को आया है और 40 मार्क्स 15 बच्चों को आया है। डिस्क्रीट। कंटिन्यूअस क्या करेगा? स्लैब, स्लैब तोड़ देगा। 0 से 10 के बीच में कितने बच्चों को मार्क्स मिले, 10 से 20 के बीच में कितने बच्चों को मार्क्स मिले, 20 से 30 के बीच में कितने बच्चों को मार्क्स मिले और 30 से 40 के बीच में कितने बच्चों को मार्क्स मिले हैं। अच्छा बच्चे पूछ रहे भैया, मतलब यस भैया 10 तो यहां पर भी है और यहां पर भी है, तो जिसको 10 मार्क्स मिले उसको यहां डालू कि यहां डालू? बताओ, क्या आपके मन में भी ये डाउट आया है? फटाफट से बताओ, क्या आपके मन में भी ये डाउट आया है? क्या आप भी बोल रहे हो कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है? क्या आप ऐसा बोल रहे हो? बिल्कुल बोल रहे हैं बच्चे, बच्चे बोल रहे हैं भैया इसका जवाब दो, वी वांट आंसर। तो always remember the lower limit is included and the upper limit is excluded. यहां लिखो the lower limit is included and upper limit is excluded. मतलब हमेशा एक क्लास इंटरवल के अंदर जो लोअर लिमिट होती है, जैसे यहां 10 है, वो इंक्लूडेड होती है इसके अंदर। मतलब 10 यहां आएगा कि यहां आएगा? फटाफट से बताओ। चलो ये स्टेटमेंट पढ़ के बताओ, 10 ऊपर वाले में कि नीचे वाले में, यहां कि यहां, जिसको 10 मार्क्स आए हैं? वेरी वेरी गुड, नीचे वाले में इंक्लूड होगा। क्यों? क्योंकि लोअर लिमिट इज इंक्लूडेड, मतलब जिसको 10 मार्क्स मिला है वो यहां आएगा, यहां नहीं आएगा। Upper limit is excluded, upper limit is excluded. तो सबसे बड़ा डाउट, भैया जिसको 40 मार्क्स आए वो कहां आएगा? भाई उसकी तो आगे कुछ है ही नहीं, वो तो यहीं आएगा, उसके बाद तो कुछ है ही नहीं, तो वो तो यहीं आएगा ना, ऑब्वियस सी बात है। पर बात करूं मैं 30 मार्क्स जिसको आया है यहां आएगा, इस वाले में आएगा। जिसको 20 मार्क्स आए हैं यहां पर आएगा, जिसको 10 मार्क्स आए यहां पर आएगा। ठीक है, ठीक है, बात समझ में आई? तो ये चीज हमेशा नोट करके रखना, the lower limit is always included and the upper limit is always ठीक है, ओके भैया, ओके चलो आगे बढ़ो। What do you mean by raw data? A mass of data in its crude form, crude form मतलब untouched form is raw data. I think तुम लोग को नाम पढ़ के ही समझ में आया होगा कि जब मैं डेटा कलेक्ट करके आता हूँ और बहुत हॉच पॉच हुआ हुआ रहता है, हॉच पॉच पता है ना तुम लोग को, मतलब पूरा फैला हुआ है डेटा, पचास सौ दो सौ शीटें हैं, पच-, द-, हजार दो हजार क्वेश्चन आयर है, इतना बड़ा पूरा फैला हुआ डेटा पूरा रॉ फॉर्मेट में, पूरा गट्ठा बना हुआ है उसका। जैसे मान लो तुम्हारी आंसर शीट, तुम्हारी जो आंसर शीट होती है, इतने सारे हजारों बच्चों के आंसर शीट का पूरा बल्क बना के भेजते हैं टीचर्स के पास। टीचर्स बस एक ए फोर साइज पेपर में रोल नंबर वाइज तुम्हारा मार्क्स लिख के भेज देते हैं। तो this is what statistics, this is what statistics. तुम्हारे पूरे आंसर चेक करके एक पेपर में सबके आंसर, सबका मार्क्स लिख के भेज दिए, दिस इज स्टैटिस्टिक्स। और वो जो पूरा गट्ठा बन के गया था आंसर शीट का, वो है रॉ डेटा। क्या है वो? रॉ अनटच्ड डेटा। लिख दो अनटच्ड डेटा या unprocessed data is nothing but raw data. क्या है बच्चों? रॉ डेटा है भैया। Advantages of classification of data बता दो, क्या फायदे हैं क्लासिफिकेशन करने के, क्यों कर क्यों रहे हैं? तो देखो, it condenses the data and ignore unnecessary detail. भाई डेटा को कंडेंस करता है, कंडेंस मतलब फिल्ट्रेशन, फिल्टर करता है। जो डेटा चाहिए रख लो, जो नहीं चाहिए हटा दो, कंडेंस द डेटा। और अननेसेसरी डेटा को क्या करता है, हटा देता है। कंपैरिजन कर पाते हैं इसके बाद, इस, इस, अ, पर्टिकुलर चीज क्लासिफिकेशन को करने के बाद कंपैरिजन करना पॉसिबल हो जाता है। ठीक है, it helps in studying the relationship between several characteristics. अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स, जैसे मान लो लिटरेट कितने हैं, इलिटरेट कितने हैं, उसके अंदर कितने ग्रेजुएट हो गए, कितने अभी भी पढ़ाई कर रहे हैं, अंडर ग्रेजुएशन की पढ़ाई कर रहे हैं या फिर ट्वेल्थ पास है, तो क्या अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स को आपस में कंपेयर करना ईजी हो जाता है। और it facilitate further statistical treatment, like मेरे को मीन निकालना है, मोड निकालना है, मीडियन निकालना है, एसडी निकालना है, एमडी निकालना है, कुछ भी निकालना है, तो क्लासिफिकेशन के बाद वो चीज पॉसिबल हो पाती है। अगर मैं तुमको पैराग्राफ फॉर्मेट में दे दूँ या अनक्लासिफाइड डेटा दे दूँ, अनप्रोसेस्ड डेटा, तो तुम मीन मीडियन मोड कैसे निकालोगे टैबुलर फॉर्म के बिना, जो हमको आगे के चैप्टर्स में पढ़ना है ऑफकोर्स। ठीक है, ये जो तुम लोग बार बार सुनते हो कि भैया क्या बोल रहे हैं मीन मीडियन मोड ये सब, तो पढ़ना है तुम लोग को आगे चल के। मुद्दा ये बोल रहा हूं मैं, फर्दर स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट करने के लिए क्लासिफिकेशन करना जरूरी है। ठीक है बच्चों, चलो तो देखो यहाँ classification in the nature of two type, वही सिंपल और मैनीफोल्ड हम लोग पढ़ चुके हैं। सिंपल और two fold, if the data are classified into two category according to presence absence of only one attribute, the classification known as simple. Uh, two-fold classification dichotomous. For example, the population of India may be divided into male or female, literate, illiterate. That's it. Simple classification. Manifold क्या होगा? More than one attribute, एक से ज्यादा एट्रीब्यूट के बेसिस पे कर रहे हो। एक तो जेंडर हो गया, जेंडर के बेसिस पे किए सिंपल।
जेंडर एंड लिटरेसी के बेस पे किए टू फोल्ड, जेंडर और लिटरेसी से भी ज्यादा ले गए मैनी फोल्ड, ठीक है। Classification which more than one attribute are involve, ठीक है, मतलब एक से ज्यादा, जेंडर, लिटरेसी, ग्रेजुएटेड और नॉट ग्रेजुएटेड, इंग्लिश स्पीकिंग और नॉट, मतलब इंग्लिश बोल पाते कि नहीं बोल पाते हैं, ये सब मैनी फोल्ड। एग्जाम्पल दिया था ना मैनी फोल्ड का यहाँ पर, ये देखो बहुत सारा, male female, literate illiterate, graduated not yet graduated, बहुत सारा, ठीक है बच्चा बाडी, यस भैया। Mode of presentation of data, भाई कितने तरीके से एक डेटा को आप प्रेजेंट कर सकते हो, सामने वाले को दिखा सकते हो। जो आप डेटा कलेक्ट करके आए हो स्टैटिस्टिक्स के अंदर, आप उसको कितने तरीके से सामने वाले व्यक्ति के रख सकते हो, उसके सामने एक्सप्रेस कर सकते हो उस डेटा को। एक तो टेक्सुअल होता है, पैराग्राफ लिख दो पूरा, मैं सर्वे किया, सर्वे से मेरे को ये पता चला कि ये फाइंडिंग्स है, कि ये हुआ, कि ये, कि ऐसा, कि वैसा, कि दस तो दुनिया जहान, कंक्लूजन, ये टेक्सुअल पैराग्राफ फॉर्मेट में लिख के दे दो, ये एक तरीका हो गया। दूसरा तरीका टेबुलर प्रेजेंटेशन या टेबुलर, टेबुलेशन, टेबल बनाओ, रोज और कॉलम्स बनाओ और उसमें डेटा को प्रेजेंट कर दो, tabular presentation. Diagrammatic presentation of data, graph आप बना के दिखाओ, ग्राफ एंड ऑल बना के दिखाओ कि भाई ये, ये मेरा डेटा का एनालिसिस है। तो डायग्रामेटिक, तीन तरीका है तुम्हारे पास, टेक्सुअल, टेबुलर और डायग्रामेटिक। तो पहले हम देखते हैं टेक्सुअल क्या होता है। This method comprises presentation data with the help of paragraph or a number of paragraphs. लिख के बताओ, लिख के बताओ बच्चों। Official report of inquiry commission और गवर्नमेंट रिपोर्ट, ये सब हमेशा तुम लोग देखोगे तो टेक्सुअल प्रेजेंटेशन में ही होता है जनरली, ठीक है। I am, I am saying the word generally, ठीक है। मेरिट्स क्या है? Merit of this mode of presentation lies in the simplicity and even a layman can present and understand the data by this method. बोल रहा है सबसे पहली बात बहुत सिंपल है, अगर आप मान लो कोई बंदा स्टैटिस्टिक्स पढ़ा ही नहीं है तो उसको टेबुलेशन भी नहीं आएगा, उसको ग्रा-, डायग्रामेटिक भी नहीं आएगा, तो उसके लिए क्या एक तरीका है, दुनिया में जो व्यक्ति स्टैटिस्टिक्स जानते, शब्द ही नहीं जानता क्या होता है स्टैटिस्टिक्स, उसके लिए सबसे इजी तरीका क्या है अपने, अ, डेटा को प्रेजेंट करना, ये textual, simple. The observation with exact magnitude can be presented with the help of textual presentation. बोल रहा है जैसा डेटा कलेक्ट करके आए थे, जैसा डेटा लेके आए थे, एज इट इज प्रेजेंट करने की ताकत है इसमें। मतलब सिंपल शब्दों में जो पूरा हॉच पॉच डेटा कलेक्ट करके आए थे वो हॉच पॉच डेटा को हॉच पॉच रखने की ताकत है इसके अंदर, ठीक है। एग्जैक्ट मैग्नीट्यूड मतलब जैसे कलेक्ट करके लाए थे, जो डिस्क्रिप्टिव वे में क्वेश्चन भरवा भरवा के जो कलेक्ट करके आए थे, वैसे सेम टू सेम कर देगा ये, सेम, इसको कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, ठीक है, कुछ मेहनत ही नहीं है इसमें, same to same. This type of presentation can be taken as the first step towards the other method of presentation. बोल रहा है बट बट डेटा को प्रेजेंट करने का सबसे इनिशियल स्टेज जो होगा वो यही होगा। और वो तो मैं अभी पिछले एग्जांपल में ही बोल दिया कि डेटा कलेक्ट करके आते हो तो टेक्सुअल प्रेजेंटेशन ही रहता है। अगर तुम कायदे से देखोगे तो क्वेश्चनर भरवाओ, अपनी ऑब्जर्वेशंस को लिखो, उसमें जो तुमको पॉइंटर्स ऐड या सब्ट्रैक्ट करने हैं वो लिखो, तो actually you are collecting the data by textual presentation. तो इनिशियल स्टेज में यही होता है। तो ये इसके मेरिट्स है और डीमेरिट्स तो बहुत सारे। डल, हाँ, मजा नहीं आया, डल, मोनोटोनस, भाई मोनोटोनस नहीं चाहिए हमको डेटा। मोनोटोनस मतलब क्या होता है? मोनोपोली जानते हैं ना, मोनोपोली एकदम एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में एक ही स्थिर, तो उसको क्या बोलूं मैं, ऐसे अड़ जाना, हाँ अड़, अड़ जाना, ऐसा। तो एक ही तरीका, मतलब एक स्टैटिक तरीका है डेटा को प्रेजेंट करने का, और वो है पैराग्राफ फॉर्मेट में। मोनोटोनस है, कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। इस डेटा को क्या यूज करोगे तुम ये बताओ मेरे को। भाई पैराग्राफ फॉर्मेट तुमको डेटा दे दिया गया, तुम कहाँ ही यूज कर पाओगे, क्या एनालिसिस कर पाओगे, क्या फर्दर स्टैटिस्टिकल मेथड लगा पाओगे। मोनोटोनस नेचर शो करने लगता है, ठीक है। Comparison between different observation is not possible. Monotonous nature से ये बात क्लियर हो गई कि, कि जो कंपैरिजन वाला काम है वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। For manifold classification this method can not be recommended. और अगर आपको मैनीफोल्ड क्लासिफिकेशन करना है तो ये मेथड आप नहीं यूज कर सकते। This is only use for simple method. क्या आपको टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन क्लियर है? फटाफट से बताओ, क्या आपको textual presentation of data clear है? बस पैराग्राफ फॉर्मेट में लिख देना textual presentation, merits and demerits, ठीक है, ओके। चलो next, tabular presentation of data. ठीक है बेटा, तो समझो इस बात को, टेबुलर प्रेजेंटेशन और टेब्यूलेशन ऑफ डेटा, समझना। Tabulation may be defined as logical or systematic arrangement of statistical data in rows and columns. Rows and columns, ठीक है, इसको वैसे कॉलम बोलते हैं और इसको रो बोलते हैं, ठीक है। It is designed to simplify the presentation of data for the purpose of analysis and statistical inferences. मतलब टेबुलेशन करने का मुद्दा ये है कि हम लोग डेटा की एनालिसिस कर सकते हैं, टेबल के अंदर डेटा तो कंपैरिजन बड़ी आसानी से हो जाएगा, और दूसरा स्टैटिस्टिकल इन्फेरेंसेस कर सकते हैं, मतलब स्टैटिस्टिकल टूल्स का उसके ऊपर यूज कर सकते हैं। जैसे बताया ना तुम लोग को, मीन, मीडियन, मोड, प्रोबेबिलिटी, जो भी चीज हम लोग को करना है टेबुलेशन में लाओ पहले डेटा को, उसके बाद ही कर पाएंगे, नहीं तो नहीं कर पाएंगे। अभी देखना आगे क्वेश्चन करेंगे ना हम लोग, जब पूरा पूरा डेटा टेबल में रहेगा। मुद्दा ही वही है, टेबुलेशन पहले जरूरी है, ठीक है। चलो ऑब्जेक्टिव ऑफ टेबुलेशन क्या है, ये देखो, बोल रहा है to simplify the complex data. Complex data simplify, छोटू छोटा एक पेज, पचास पेज एक पेज, फिफ्टी पेज is equal to one page, ऐसा होना चाहिए। और यही तुम्हारी, तुम्हारा, तुम्हारा जो रिवीजन नोट है ना वो भी ऐसी बनना चाहिए, पता है तुम, मतलब अगर तुम सौ पेज पढ़ो तुम्हारे पास ताकत होनी चाहिए सौ पेज को दस पेज में समराइज करने की, वन टेंथ पेजेस। अगर तुम्हारे पास ये ताकत आ गई ना, तुम्हारे खून में दौड़ रहा है तुम्हारा कोर्स, मैं सीधा बता रहा हूँ, तुम्हारे खून में दौड़ रहा है, तुम्हारे पास ये ऑप्टिमाइजेशन है कि तुम अपनी सौ पेज की जर्नी को दस पेज में समराइज करके दिखाओ। और तुमको मैं ये चैलेंज भी करता हूँ कि तुम लोग अगर ये चीज कर दिए अपने में, ठीक है, कि तुमको सौ पेज का अगर कोई टीचर कोई भी सब्जेक्ट किसी भी लेवल पे अभी फाउंडेशन में इंटर जाओगे, फाइनल जाओगे, तुमको सौ पेज की चीजों को दस पेज में समराइज करने आना चाहिए, ठीक है। Clarify the objective of investigation, economise space, ठीक है, मतलब एक मिनट सेकंड वाला पॉइंट मैं बता दूं, clarify the objective of investigation, मतलब जो मैं इन्वेस्टिगेशन किया हूं उसका जो ऑब्जेक्टिव है उसको टेबल देख के आदमी समझ जाएगा कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या था। जैसे मेरी तुम ये वाली टेबल देखते हैं तुमको समझ में आ जाता, भैया ये जानना चाह रहे हैं सोसाइटी के अंदर कितने मेल और फीमेल ऐसे हैं जो लोग लिटरेट हैं और ग्रेजुएटेड हैं, ये भैया के ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। अब उसके आगे फिर भैया इस डेटा में क्या करेंगे कि जिन लोग ग्रेजुएट नहीं है उन लोगों को ग्रेजुएशन प्रोवाइड करवाएंगे, सोसाइटी में वो करेंगे, आ, भाषण वाषण देते हैं ना भाई कि क्या बोलते हैं भाई पढ़ाई करो, आगे बढ़ो, देश को आगे बढ़ाना है, तो वो सब चीजें करेंगे। मुद्दा ये है टेबुलेशन देख के इतना समझ में आ जाएगा मेरा ऑब्जेक्टिव क्या था। इकोनोमाइज स्पेस, भाई स्पेस कम करना, भर भर के डेटा था ना, सौ सौ पेज, दो दो सौ पेज, तो छोटी सी पेज में एक दो पेज में समराइज करना। Facilitate comparison, depict trend और पैटर्न ऑफ डेटा, मतलब भाई टेबल में तुम देख के ट्रेंड एनालिसिस कर सकते हो, दो हज़ार दो, दो हज़ार तीन, दो हज़ार चार, तो जैसे तुम देख सकते हो कि मेरा दो सौ करोड़ का प्रॉफिट था यहाँ, यहाँ दो सौ एक करोड़ का प्रॉफिट हो गया, यहाँ दो सौ दस करोड़ का प्रॉफिट, तो तुम ट्रेंड देख सकते हो, ट्रेंड कि पिछले कुछ समय से आने वाले समय तक क्या ट्रेंड चल रहा है मार्केट में, या मेरे डेटा में क्या ट्रेंड चल रहा है, ट्रेंड देख सकते हो कि कितना परसेंट अपवर्ड ट्रेंड है, कितना परसेंट डाउनवर्ड ट्रेंड है, कितना परसेंट अपवर्ड डाउनवर्ड ट्रेंड है, ये भी देख सकते हो, ठीक है। To help reference for future further studies, भाई फर्दर स्टडीज अगर आपको करनी है तो उसके लिए एज अ रेफरेंस आप यूज कर सकते हो डेटा को, no doubt. Facilitate statistical analysis, statistical की कोई भी एनालिसिस तुम कर सकते हो टेबल्स का यूज करके। डिटेक्ट एरर और ओमिशन इन द डेटा, अगर डेटा में कोई एरर या ओमिशन है तो टेबुलर डेटा में तो मिल जाएगा, पैराग्राफ में कहाँ ढूंढोगे? पैराग्राफ में कोई डेटा में अगर कोई गलती मान लो दो सौ की जगह ढाई, दो हजार लिख दिए, एक जीरो बढ़ा दिए, उससे गला सूख जाएगा भाई आदमी का, या दो हजार की जगह दो सौ लिख दिए तो भी गला सूख जाएगा। तो डिटेक्ट करेगा एरर और ओमिशन इन द डेटा और क्लैरिफाई करेगा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द डेटा, मतलब जो भी डेटा है उसका क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है उसको भी क्लैरिफाई करेगा tabular, tabular presentation of data. तो these are the main objectives of tabulation. Everyone clear? फटाफट से बताओ, क्लियर है आपको?
यस भैया, चलो। Essential part of a statistical table. तो स्टैटिस्टिकल टेबल में table number, title of table, data, stubs और रो डेजिग्नेशन, कैप्शन और column heading, body of table, unit measurement, source notes, foot notes, references, इतना मेन पार्ट्स होता है। तो ये पूरा पोर्शन आपको घर से तो रीड मारना है, सीधा आते टेबल में। हम सीधा आ रहे हैं कहाँ? टेबल में। तो पहला चीज अगर आप देखोगे टेबल का नंबर, तो गाइस एक टेबल नहीं बनाया जाता है, एक चीज हमेशा ध्यान रखना, कभी भी एक टेबल नहीं बनाया जाता है, टेबल की पूरी सीरीज होती है। Table number one, table number two. अपनी बचपन की बुक में देखे हो ऐसे लिखा रहता है refer table number 2.1, refer table number 2.2, refer table number 2.3, 2.4। क्यों एक टेबल थोड़ी है? चैप्टर नंबर टू, 2.1 है ना, उसमें जो 2 लिखा है वो चैप्टर रिप्रेजेंट कर रहा है, पॉइंट वन टेबल रिप्रेजेंट कर रहा है कि पहला टेबल, दूसरे चैप्टर का पहला टेबल, दूसरे चैप्टर का दूसरा टेबल, दूसरे चैप्टर का तीसरा। ये हमेशा करते हैं। ये देखो, जैसे यहाँ देखो, जब मैं अकाउंट्स का नोट्स बना रहा हूँ, अकाउंट्स का ये नोट्स है थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क का, 1.1 मतलब चैप्टर 1 का पहला पहला टॉपिक, चैप्टर 1 का दूसरा टॉपिक 1.2, चैप्टर 1 का तीसरा टॉपिक, ये देखो चैप्टर 1 का चौथा टॉपिक। तो ऐसे रिप्रेजेंट करने का तरीका होता है। तो ऐसे यहाँ पर टेबल नंबर डालना बहुत जरूरी है। तो ये कहाँ पर होता है? ऊपर में। आपको प्लेस याद रखनी है कहाँ पर, इस टेबल का फोटो खींचो अपने आंखों में, ठीक है। तो table number 1, title of table यहाँ पर रहेगा ऊपर में, ये देखो टाइटल ऊपर में ही डालोगे। डेट, डेट कहीं भी डालो जहां आपका मन, आपका, आपका डिसीजन होगा, आप यहाँ डाल सकते हो डेट, यहाँ डाल सकते हो, यहाँ डाल सकते हो, यहाँ डाल सकते हो। डेट कहीं भी डालना है पर एक स्टैटिक जगह डिसाइड कर लेना और बार बार वहीं डालना डेट, ठीक है। एक बार जगह डिसाइड करो फिर वहीं डालना। स्टब्स और रो डेजिग्नेशन मतलब होता है रोज की हेडिंग। जो ये रो है ना, रो, ये चीज याद रखना, ये तुम्हारे रोज है, ये तुम्हारे क्या है, रो है। और ये जो ऊपर से नीचे दिख रहा है ये तुम्हारे कॉलम्स है। ये क्या है, ये तुम्हारे कॉलम्स है। तो जो रो होता है ना तुम्हारा रो, तो जो रो की हेडिंग होती है, जैसे मान लो यहां पर मैं रो की कुछ भी हेडिंग डाल रहा हूं, इसको अपन बोलते हैं स्टब। क्या बोलते हैं इसको? स्टब बोलते हैं। रो की हेडिंग को क्या बोलते हैं? स्टब बोलते हैं। कहां डलती है? यहां पर डलती है, ठीक है। और यहां पर क्या है? कैप्शन और कॉलम हेडिंग। तो जो कॉलम्स की हेडिंग होती है ना, कॉलम की हेडिंग, इसको अपन बोलते हैं कैप्शन। क्या बोलते हैं बच्चों? कैप्शन। ये देखो ये कॉलम दिख रहे हैं आपको, कॉलम की हेडिंग को क्या बोलते हैं? कैप्शन। तो ये जो रो है, रो की हेडिंग को बोलते हैं स्टब और कॉलम की हेडिंग को क्या बोलते हैं? कैप्शन, ठीक है। Yes. Body of the table ये रहा, ये पूरा, ये जो पूरा जोन है जहां डेटा रहेगा उसको बॉडी बोलते हैं, बॉडी ऑफ द टेबल, ठीक है। फिर यूनिट ऑफ मेजरमेंट आपको लिखना बहुत जरूरी है कि आप किस यूनिट में, जैसे मान लो पूरा टेबल जो है, पूरा पूरा टेबल रुपीज में है, तो आप लिख दो यहाँ रुपीज।
अब मान लो फिगर बहुत बड़ी मिलियंस में फिगर, तो ऐसे लिख दो मिलियंस, या फिर करोड़ में तो लिख दो रुपीज इन करोड़, करोड़ लिख दो करोड़, या फिर लिख दो रुपीस, या फिर आपका मान लो पूरा सेंटीमीटर में लिख दो सेंटीमीटर, अगर आपका किलोमीटर में लिख दो किलोमीटर, अगर आप वेट मेजर किए लिख दो केजी, केजी लिख दो, पूरा डेटा केजी में है। तो आपको जो यूनिट ऑफ मेजरमेंट है वो लिखना है। पूरे टेबल के अंदर जो डेटा है किस यूनिट में है। सोर्स नोट, भाई ये जो डेटा ये उठाए हो, ये जो पूरे टेबल के अंदर जो डेटा, डेटा जो इस टेबल के अंदर जो डेटा को इनकॉर्पोरेट करके लाए हो, सोर्स बताओ कहां से लाए हो, सोर्स नोट बताओगे। तो ये देखो, a note at the bottom of the table shows always given indicate primary source as well as secondary source. कोई प्राइमरी सोर्स है लिखो, कोई सेकेंडरी सोर्स है लिखो, कहां से लाए हो। फुटनोट और reference, it is always placed at the bottom of the table. It is statement which contain pla-, explanation of some specific items which cannot be understood by the reader from their caption or stuff. तो मान लो कि आपके टेबल के अंदर कोई ऐसा आइटम है जो आप ऐसे नहीं एक्सप्लेन कर पा रहे हो, ऐसे कैप्शंस के थ्रू और स्टफ्स के थ्रू नहीं एक्सप्लेन कर पा रहे हो, तो आप उसको फुट नोट में लिख दो। जैसे आपको लग रहा है कि कोई ऐसा चीज है जो आप नहीं एक्सप्लेन कर पा रहे हो वहां पर, तो आप उसको कैप्शन में फुट नोट में लिख दो, ठीक है, कि ये पर्टिकुलर आइटम का मतलब ये है, ठीक है, आ, और ये चीज आपको इसके थ्रू और इसके थ्रू नहीं समझ में आई, इसलिए हमने इसको फुट नोट में स्पेशली मेंशन कर दिया है। फुट नोट के अंदर हमने इसको स्पेशली मेंशन इसलिए कर दिया क्योंकि ये पर्टिकुलर आइटम आपको नहीं समझ में आएगा। क्लियर हो गई बात। अब इसका जो मीनिंग है वही मीनिंग है, आपको पूरा रीड मार के आना है घर से। मैंने आपको टेबल समझा दिया, क्या सबको समझ में आ गया? टेबल के सारे पार्ट्स याद करना है इसको, कौन सा पार्ट कहाँ होता है, डायग्राम बना बना के कॉपी में याद करना। क्लियर हो गई बात? बोलो एवरीवन क्लियर? टेबल का कौन सा पार्ट कहाँ आता है, आपको उसको डायग्राम बना बना के याद करना है। और जैसा कि मैं तुम लोग को बोला था कि this is going to be the last part of today's lecture, तो yes we are going to wind up our lecture after this. तो आज अभी तक का जितना भी तुम्हारा कार्यक्रम हुआ है ये सारी चीजें तुमको रिवाइज करके आनी है, फिर उसके बाद हम लोग कल से आगे बढ़ेंगे। ऑल्सो इसको भी रीड मार के आ जाना एक बार, ठीक है, डिफरेंस बिटवीन टेक्सुअल और tabular presentation of data, read मार के आ जाना। बाकी कल से हम लोग डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा से कंटिन्यू करेंगे बच्चों। आज की क्लास हम यहीं पर समाप्त कर रहे हैं। God bless you, take care and bye bye.